जैहिन दोस्तों कैसे आप सब मस्त होंगे हम बात कर रहे थे दा हम बात कर रहे थे पॉलिटी के बारे में पॉलिटी हम पढ़ रहे थे जो कि हम बात कर रहे थे राश्टपती के बारे में राश्टपती की चर्चा हमने कर चुका था आर्टिकलों के जरीए ये फाउंडेशन हर एक exam के लिए ये जरूरत बड़ेगी किसी भी exam में आप बैठ रहे हैं सभी exam में आपको ये आएगी तो हमने पिछली क्लास में चर्चा किया था राष्टपती की जितने भी power पावर की बात करूं अगर तो power अलग है और emergency power पर अलग है तो राश्ट्रपती के अंडर में पावर इमेर्जन्सी पावर दी गई है तीन तरे के आज हम उन तीन तरे की जो पावरे हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे तो हम यहां पर बेटा हम ध्यान रखिएगा कि जो बच्चे नोट्स लेना चाहते हैं नोट्स की बात कर रहे हैं, notes जो आपको होगी notes थोड़ा धीरे-धीरे available हो पाएगी, तो मैं आपको notes यहीं पर बोल दिया करूँगा, और आप लोग वहाँ पर note down कर लिया करिए ठीक है, तो पहले मैं यहाँ पर समझा दिया करूँगा, उसके बाद वही चीज़ आपको से लिखेंगे, तो ज्यादा बेहतर समझ में आएगा मेरे ख्याल से, ठीक है, तो हम आज बात करेंगे, the power of, the emergency power of president, क्या बात करना है आज हमको, पिछली क्लास में इसके पहले वाली classes ले चुका हूँ foundation जितनी भी classes हैं, उनको मैंने चर्चा कर चुका है, जोकि एकदम नीचे लेबल से शुरू किया हूँ, एकदम नीचे लेबल से लिया हूँ classes, तो आप वहाँ पर जा करके playlist बनी हुई है, playlist आप देखेंगे, तो playlist में आपको सारी classes available में लियाएंगे, ठीक हैं, तो आज आची class में हमको चर्चा करना है, the emergency power of president, the, the emergency power of president, राश्रपती की आपाद सक्तियां, बेटा यहाँ पर अगर आप हिंदी में लिखना चाहते हैं, तो the emergency power of, the emergency power of president, आपाद, राश्रपती की आपाद सक्तियां, लिख लीजिए गा, आपाद सक्तियां, मैं यहाँ लिखे दे रहा हूँ, आपाद, आपाद, सक्ति, ठीक है, इसको अध्यान रखिएगा, आपाद सक्तियां, अगर मैं बेटा राष्ट पती के आपात सक्तियों के बारे में बचर्चा करूँ सक्तियों के बारे में बताऊँ तो देखिए राष्ट पती की सक्तियां ऐसी होती है जो एमेरजनसी पावर होती एक सक्ति होती है जो के हमारे देश में अकेले देश के अंदर जो लागू हो जाती है सभी देश के अंदर लागू होंगी लेकिन एक तरह की सक्तियों जैसे राष्टपती के अंडर में कोई चीज है जैसे हम मान बात कर सकते हैं कि सैन सक्ति, विवेग, विसेशा अधिकार ये सारी सक्तियां आपकी जो मिलेंगी आपको ये सब कहा मिलेंगी राष्टपती के अंडर में सैन सक्ति जितने भी युद्ध होना कब है कब सुरू होना है कब विराम होना है ये सब सक्तियां आपकी सैन सक्ति में आ जाएंगी और सैन सक्ति की ताकत किसके पास होती है राष राष्ट्रपती की सासन चालू होगा और ये संविधान में दिया भी गया है ठीक है भले संविधान वो हो जाएगा लेकिन कुछ आर्टिकलों के जरिए संविधान निर्माताओं ने ये बताया है कि राष्ट्रपती की जब सक्तियां लेगेंगी तो वहां पर कुछ चीजों का एकदम से विपरीद कर दिया जाएगा एक प्रकार से लागडाउन के तरह हो जाएगा तो इस प्रकार का हो जाएगा यही है आपके अमर्जनसी पावर और वो अमर्जनसी पावर तब लगती है जब हमारे देश पर किसी प्रकार के विपत्ति आने वाली होती है तब रा राश्ट्रिय एमर्जन्सी पावर, राश्ट्रिय आपात कालीन सक्ति, राज किये, जो हमारे राज में होती है, state emergency power और तीस तीसरा है financial emergency power जो financial की बाद करूँ जिसको कहते है हिंदी में विद्धिय साशन क्या कहते हैं विद्धिय सक्ती सब के तीनों के बारे में यह हमारी तीन सक्तिया है जो कि आपात काली emergency के समय ली जाती है मैं अगर emergency की बाद करूँ आपकी emergency power की तुरंत राष्ट पती वो चीज लेता है ठीक है तुरंत वो चीज राष्ट पती लेता है और किस किस के उसमें लेता है ये सारी बाते हम इसमें डिसकस करेंगे तो तीन प्रकार की आपकी है ये emergency power देखे ध्यान से पहली हो जाएगे आपकी national national power national emergency power लिख लिजेगा national power लिख लिजे पूरा लिख लिजे आप लोग national emergency पूरा लिखेगा power emergency emergency power नेशनल emergency power पहली हो गई और दूसरी हो गई आपकी state state emergency power ये आपकी आपातकालीन सकतिया है पेटा ध्यान रखना और तीसकी हो गई आपकी financial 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 emergency power emergency power ध्यान से देखिए तीनों आपको यहाँ पर देगई हैं ये आपकी राष्ट्री राष्ट्री आपातकालीन सकतिया है राज़्ट्री है और ये आपका राज़की है राज की हिंदी की बात करूँ ये आपकी वित्ती है क्या है वित्ती है ध्यान रखना वित्ती है ये आपकी राज़्ट्री है ठीक है ये आपकी तीन तरगत की सक्तियां है जो कि आपकी एमर्जनसी पावर है क्या है एमर्जनसी क्या की जाएंगी कि इसके अंतरगत राष्ट पती जो होगा वो तुरंत निरड़े लेगा निरड़े की बात करूँ कि निरड़े किसके उसमे लेगा तो निरड़े जो हमारे मंत्री मंडल है उसकी लिखित सिफारिस पर लेता है लिखित सिफारिस की बात करूँ तो जब राष्ट पती ऐसे ही नहीं लेता आप पूरी पॉलिटी पढ़ डालेंगे लेकिन आपको यह नहीं समझ में आएगा पूरा संविधान पढ़ डालेंगे आपको यह नहीं समझ में आएगा कि किसके कौन है इसमें मुखिया। ठीक है? किसी नकिसी के अपक्षा, किसी नकिसी के जरीए ये आपको पूरी पावर दी गए है पूरी पॉलिटी में कभी ये समज में नहीं आएगा कि कौन इसका मुख है और किसे पास पूरी सम्भिधान की power है, यह चीज है आपका सम्विधान, लेकिन यहाँ पर राष्ट्रे सकती है, राष्ट्रपती है भले लेकिन यहाँ पर क्या होगा कि सभी में, जो हमारे मंत्री मंडल होंगे मंत्री होंगे, उनसे लिखित सिफारिस पर ही ये सक्तियां ली जाएंगी ये जो हमारी emergency लगाई जाती है ये हमारी जो emergency लगाई जाती है इस पर जो लिखित सिफारिस पर मंत्री मंडल के लिखित सिफारिस पर ही लगाई जाती है यहाँ पर वित्ती में है वित्ती में वो मौखिक के लिखित सिफारिस पर ही लगाई जाती हैं मैं बात करूँ अगर थोड़ा इंक डाल लो इसमें देखें नोट्स अभी देखें ध्यान देजिएगा नोट्स काफी चुलबूली मच रही होगी आप लोगों के कि नोट्स भी मिलनी चाहिए तो नोट्स मिलेगी राश्ट पत मढ आक्रमण होने वाला होगा तब लगाई जाएगा आपकी नैश्नल इमेरिजनसी दूसरा है आपका बाहर से आक्रमण और दूषरा है युद्ध की स्थिति होगी और तीसरा हो जाएगा ससस्त्र विद्रोः क्या होता है बच्चा सस्त्र ससस्त्र विद्रोह ससस्त्र विद्रोह का मतलब यह होता है कि अगर अचानक कोई भी चीज कोई विद्रोह छण जाए पूरे देश में किसी मामले को ले करके किसी को ले करके विद्रोह सुरू हो जाए तो यह आपके आकरमण तब आपकी national emergency यां लगाई जाएंगी आक्रमण और युध बाह आक्रमण और युध ध्यान से देखे इन दोनों में अंतर युध तो युध हो गया और आक्रमण हो गया देखे आक्रमण क्या होता है आक्रमण तब होता है जब बीना बताये हुए हमला कर देना क्या होता है बीना बताय हुए हमला कर देना हमारे देश पर मालीजे हमारे देश पर कोई बाहर का देश क्या कर दे कि बीना बताय हुए इस पर हमला कर दे तब आपकी national emergency राष्ट पती लगा सकता है और किसकी सिफारिस पर लगाएगा मंत्री मंडल की सिफारिस पर लिखित प्रमाड पर ये लगाया जाता है किसके प्रमाड पर लगाया जाता है लिखित दिया जाएगा तब ही ये चीज लगेगा युद्ध बताकरके युद्ध हो युद्ध अब सुरू होने वाला है तब आपकी national emergency लगा दी जाएगी ससस्त्र विद्रोह कोई अचानक विद्रोह सुरू हो गया तब आपका ये ससस्त्र विद्रोह में भी आपकी national emergency लगाई जाती है अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आर्टिकल की तो नेशनल एमर्जनसी जो होगी जो आपकी राष्ट्रिय एमर्जनसी पावर आपात सक्तियां होगी अगर मैं इसकी बात करूँ तो देखिए ध्यान से यह आपका 352 आर्टिकल 352 के तहट यह सक्तियां लगाई जाएंगी अगर इन मामलों पर अगर सकतिया लगाई जाएंगी, तो आर्टिकल 352 लगा करके, तब ये सकतियों का प्रियोग होगा, आर्टिकल 352 के तहट, नेशनल राष्ट्री आपाज सकतियों का उत्घाटन होगा, उत्घाटन की बात करें तो ये सुरुवात होगी आर्टिकल 352 से और आर्टिकल अक्सर पूछा जाता है कि आपात, राश्ट्री आपात सक्तियां, exam level से बात करूं, competition level से तो राश्ट्री आपात सक्तियां किस आर्टिकल के तहत लगाई जाती है, या किस आर्टिकल के जरिये इसका जरिया दिया गया है कि किस आर्टिकल का यूज करके किस आर्टिकल का प्रियोग करके राश्ट्री आपात सक्ति का प्रियोग किया जाएगा तो आर्टिकल 352 बेटा, आर्टिकल 352 में काफी प्रकार की घटनाएं हैं काफी प्रकार की चीजें हैं अभी मैं इसको एक-एक करके चर्चा कर रहा हूँ देखे तो यहां पर देखिए बाह विद्रो ऐसा क्यों लगाया गया राश्ट्री जो ये emergency power भया क्यों लगा दिया गया बाह आक्रमण की वज़ा से यहां पर देखिए ध्यान से देखिएगा जब राश्ट्री सासंद जब राश्ट्री emergency power लगेगी जब राश्ट्री emergency national emergency लगेगी तो जितने भी गाड़ी एकदम lockdown जैसे माहल हो जाएंगे ध्यान रखना जब भी राश्ट्री emergency लगेगी तो एकदम क्या हो जाएगा माहल एकदम lockdown जैसा हो जाएगा जो कि आपको कोरोना में आपको देखने को मिल रहा था यहां पर आंतरिक सकती थी आंतरिक की बात करूँ मैं आंतरिक असान थी जिसमें आपकी इंद्रगांधी जी ने 1975 में लगा दिया था यहां पर लेकिन उसको सुप्रीम कोर्ट द्वारा उनको बहुत ही हरकाया गया था ठीक है लेकिन वहां पर जो आंतरिक असान थी का मतलब यह था कि जबर जस्ती नस्बंती करवा रही थी इंद्रगांधी जी जनता पर कंट्रोल करवा रही थी तो वो चीज यहां से हटा दिया गया है ठीक है ध्यान रखना 1975 में वो जो असानती वाला लगा था वहां से इसको हटा दिया गया है अब आपकी तीन ही प्रकार की यह राश्ट्री सक्तियां यहां पर दी गई है राश्ट्री सक्ति में जब मैं बात करूं कैसे लगती है कैसे किस प्रकार से देखेंगे आप अपने चारों तरफ तब आपको देखने को मिलेगा वेट जब राश्ट्री सक्तियां लगेंगी जब राश्ट्री सक्ति लगे कि तो आपका सारे कानून बंद हो जाएंगे ध्यान रखना सभी कानून का काम क्या हो जाएगा खतम हो जाएगा और सभी कानून अपने अपने दर पर ठप रहेंगे ठीक है वहीं से जित्ती समय लगा उत्ती समय अब ये मस सोचना अभी यहाँ पर आर्टिकल तीन सो बावन लगा है आर्टिकल तीन सो बावन ये कह रहा है कि राश्ट्री सक्ति लग गई आर्टिकल तीन सो बावन गई उपयोग करके राश्ट्री सक्ति का प्रियोग करके क्या कर दिया गया देश पर राश्ट्री एमर्जंसी लगा दी गई अब आर्टिकल जब 352 आएगा तो इसके साथ में क्या आएगा आर्टिकल 358 भी इसी के साथ में चला आता है ध्यान रखना आर्टिकल 358 बेटा आर्टिकल 358 पढ़े होंगे आप चारो तरफ घूमने की स्वतंदरता जहां संगठन बनाने की स्वतंदरता सारी संगठनों को रद कर दिया जाएगा आर्टिकल 358 के तहट अब ध्यान दीजिए इंपोर्टेंट बात यहाँ पर आर्टिकल जब भी यह मैं यहाँ बता रहा हूं बार बार कि 352 के तहट लगेगी और 352 जैसे ही लगा उसके पीछे पीछे आर्टिकल 358 चला आएगा क्या चला आएगा आर्टिकल 358 भागता दोड़ता चला आएगा आर्टिकल 358 में क्या कहा गया है कि जो आपकी जो पूरे मूल अधिकार की हमारा मौलिक अधिकार है हमारे मौल अधिकार जो दिये गए है मौलिक अधिकार देखे होंगे आप नहीं जानते हैं मौलिक अधिकार मैंने चर्चा किया है आर्टिकलों के जरीए पढ़ाया है पूरा मौलिक अधिकार मैंने खतम कर दिया है मेरी वीडियो नीचे लेक्चर में पढ़ी होंगी वहाँ पर जा करके आप मौलिक अधिकार भी पढ़ सकते हैं तो यहाँ पर आर्टिकल 19 का काम दिया गया है 358 के तहट जो आर्टिकल जो मौलिक अधिकार का रेड जिसको कहा गया है जो संभिधान का जो मौलिक अधिकार का रेड जिसको कहा गया है आर्टिकल 19 को कहा गया है और आर्टिकल 19 का यहाँ पर काम खतम हो जाता है जब आर्टिकल 358 लगाया जाएगा तो इसका काम खतम हो जाएगा किसका काम खतम हो जाएगा Article 19 का काम खतम कर दिया जाएगा और Article 19 के जीसे ही βच्चा काम खतम हुआ ना जीसे आरिटिकल 19 का काम खतम हुआ ना वह इसे ही जितने जो घूमते हैं जो मतलब की जिदर बीना हतियार के सभा करने की स्वातंतरता है जहामन हो वहाँ घूमने की स्वतंतरता है Article 19 में यही चीज बताया गया है तो जो मूल अधिकार की रीड है जो हमारा रीड है वो Article 19 है क्या है? Article 19 है तो सारे रीड को यहाँ पर क्या कर दिया जाएगा रद कर दिया जाएगा और वहाँ पर आपकी कुछ भी चलने वाली नहीं है ध्यान रखना कोई मौलिक अधिकार जैसे ही राष्ट्री सकती लगी हो सकता है कि आपको छट पर भी निकलने की स्वतंतरता नहों आप अपने घर में घुशे रहिए बैठे रहिए कल्यों से बैठे रहिए जैसे ही नेशनल एमर्जंसी लगी ये चीज आपको बताया गया है गाउं में कहीं घूमने की स्वतंता हाँ बिल्कुल जब आप सोचते होंगे कोरोना वाइरस में कोरोना वाइरस में ये था कि जैसे लागडाउन लगा था क्या था लागडाउन जैसे लगा था अभी यहाँ पर देखेंगे कि लागडाउन जैसे लगा था तो वहाँ पर पुलिस लगी थी लेकिन जब ये एमर्जंसी लगेगी राष्ट्री एमर्जंसी लगेगी तो वहाँ पर आर्मी बैठ जाएगी और बेटर जानते हो कि जब आर्मी लगती है तो कईसे तोड़ाई करती है वो तो सबको पता है ठीक है तो सारे आपके रिड़ आपको चारो तरफ घूमने की सुतंदरता आर्टिकल 19 में दी गई है जहां मन हो वहां बस जाने की सुतंदरता यह सब ही आपकी सुतंदरताएं आपसे छीन ली जाएंगी क्या है कि यही सब सारी सुतंदरताएं आपसे छीन ली जाएंगी समझ में आया क्या कर ली जाएंगी आपसे सारी सुतंदरताएं छीन ली जाएंगी अब यहाँ पर देखिए, फिर एक आर्टिकल यहाँ पर आता है, आर्टिकल 50-369, क्या हो जाएगा, दूसरा आर्टिकल आपका हो जाएगा 369, यह आपको बेटम है, आर्टिकल यह आपको राष्ट्री में इस EMERGENCY में बता रहा हूँ, ध्यान रखना, राष्ट्री आपा 69 क्या कहता है article 369 और गजब है article 369 कहता है कि 20 और 21 को छोड़ करके 20 और 21 को छोड़ करके बाकि जितने भी कानून होंगे सब को रद्द कर दिया जाएगा क्या कर लिया जाएगा सब को रद्द कर दिया जाएगा एक प्रकार से यहाँ पर कह सकते हैं कि ये एक प्रकार से राश्ट्री एमर्जंसी का प्रभाव पढ़ रहा है कि हमारे देश में अधी तक ऐसा चल रहा था अब ये ये राश्ट्री एमर्जंसी के बाद ये घटनाई होना सुरू हो गई ऐसे ऐसे चीज़ें होना सुरू हो गई जिससे कि इसको हम कह सकते हैं की देश में emergency लगते ही ये ये प्रभाव पड़ गए है कि आर्टिकल 352 का प्रियोग किया गया, आर्टिकल 352 का प्रियोग किया गया, जब आर्टिकल 352 आया, तो 358 साथ ले करके आया, और जब 355 आया, तो 350 में दिया गया है 358 में ये दिया गया है बेटा कि जो रेड होगी जो संभिधान की जो हमारे मौलिक अधिकार के रेड है आर्टिकल 19 उसको क्या कर दिया गया रद कर दिया गया क्या कर दिया गया रद कर दिया गया और आर्टिकल 369 भी आएगा आर्टिकल 369 कह रहा है कि आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 को छोड़ करके 21 का भी दिया गया है ध्यान रखना 21 का में आपको यह दिया गया है कि 6-14 वर्स के निशुल के सिच्छा का अधिकार है वो आपको सरकार द्वारा दी जाएगी 6-14 वर्स के बच्चों के लिए तो यहाँ पर आर्टिकल 21 का का नहीं दिया गया है आर्टिकल 21 प्राण एवं दैहिक के स्वतिंदरता दी गई है ध्यान रखना दिस इस मोस्ट इंपोर्टन तो यह आपको दिया गया है तो यह आपका क्या है कि इन दोनों को छोड़ करके बागी जितने भी पूरे आर्टिकल है सब पर क्या कर दिया जाएगा प्रतिबंधित कर दिया जाएगा अर्थात रोक लगा दी जाएगी जैसे ही एमिर्जंसी पावर लगेगी अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट में बात करूँ पहली जो सिफारिस होगी यहाँ पर यह आपको important होगा exam की दृष्टी से थोड़ा मैं इसमें इंक वो कर लो exam की दृष्टी से किसकी किसकी सिफारिस पर यहाँ पर लगाई जाएगी तो मैंने पहले बता चुका कि राष्ट्रपती जो राष्ट्री emergency लगाई जाएगी वो आपकी पहली जो लगाई जाएगी पहली की में बात करूँ जो पहली जो आपकी यह लगाई जाती है यह आपकी मंत्री मंडल पहले में बात किया था भी मंत्री मंडल के लिखित सिफारिस पर आपकी national power, national emergency power का प्रियोग किया जाएगा और इसके किसके लिखित सिफारिस पर मंत्री मंडल जितने होंगे यहां पर अभी दिखिए लोगसभा आपके दिमाग में डाउट होगा कि लोगसभा और राजसभा क्यों नहीं सर लोगसभा भी राजसभा भी आएंगे बेटा दूसरा में लिखेंगे यहां पर जब भी मंत्री मंडल की सिफारिस पर राश्ट्री आपात सक्तियां लगाई जाएंगी वो मात्र 30 दिन के लिए ही रहेंगी कितने दिन के लिए 30 दिन के लिए ही रहेंगी और अगर ये राश्ट्री आपात सक्तियों को 30 दिन से जादा बढ़ाना है तो क्या करना पड़ेगा जो हमारे सांसद होंगे उनके अनुमोदन पर क्या अनुमोदन पर इसकी डेट को बढ़ाई जाएगी ध्यान रखना क्या करें जाएगी उनके अनुमोदन पर प्रस्तावक अनुमोदक और प्रस्तावक होंगे अनुमोदक जब आपके जब राश्ट्री जब वो जो सांसद होंगे वो आपके जब देंगे कहेंगे कि हाँ आप जो है विटा ध्यान रखना जो हमारी सांसद होते हैं वो हम लोगों द्वारा जाते हैं क्या होते हैं हम लोगों द्वारा जाते हैं यहा हो गया कि national emergency power इस महीने लगा दी गई और इस महीने में ही 10 दिन बाद चुनाओ है 10 दिन बाद चुनाओ है तो बेटा क्या होगा कि यहाँ पर उस चुनाओ को टाल दिया जाएगा राश्ट्री सुरच्छा के लिए किसके लिए उस चुनाओ को टाल दिया जाएगा जोकि आपका 5 साल होता है तो वो आपका 6 साल हो जाएगा ध्यान रखना एक साल दो साल के लिए बढ़ाया जा सकता है और जब यहाँ पर जब यह लगाएंगे जब राश्ट्रपती केवल 30 दिन के लिए लगाएगा और 30 दिन के बाद जब बढ़ाना होगा राश्ट्रपती को जब एमेरजंसी सकती को और कुछ दिनियों के लिए बढ़ाना होगा तब यह क्या होगा तब यह आपके सांसदों द्वारा अनुमोदक पर बढ़ाया जाएगा ध्यान दखना सांसदों को यह अनुमोदक पर बढ़ाया जाएगा कितने दिन के लिए होगा यह मात्र तीस दिन के लिए राश्ट्रपती द्वारा लगाया जाएगा और 30 दिन के बाद जब लगाया जाएगा तो आपके जो सांसद होंगे वो ये चीज डिसाइड करेंगे कि कब तक के लिए इसको रखना है राश्टपती पावर कब तक मतलब राश्टपती नेशनल एमरिजनसी कब तक के लिए और आगे बढ़ाना है तो ये करके ये आपके 3-3 महीने 3-3 महीने, 2-2 महीने 30-30 दिन ये कर करके क्या कर देंगे कि उसको बढ़ाते चलेंगे और क्या करते चलेंगे कि वो जब तक देश में उग्र बना रहेगा जब तक देश में विवास शुरू रहेंगे तब तक के लिए ये सांसद द्वारा क्या किया जाएगा अनमोदक पर अनमोदक दिया जाएगा और अनमोदक पर अनमोदक दे करके क्या किया जाएगा कि राष्ट्री आपाज सक्तियों को बढ़ाते चला जाएगा यह आपका हो गया यहां तक यहां पर और दो बाते होंगी जब भी धयान रखना जब सांसद जब यह अनमोदक देंगे यह मँसर सूचेगा कि एक दो सांसद अनमोदक दे दिये तो हो गया राश्ट्रपति सासन लग गया इस तरह हो तो बहुमत की जिसकी सरकार है नरा interrupt महुधी जी की बहुमत की सरकार है तो पतल है कि रोज़ दे अमर्जंसी पावर ही लगी रहे अमर्जंसी सकती ही लगी रहे नेसनल पर ठीक है तो यह ऐसा नहीं होता है यहाँ पर ध्यान रखना अनुमोदक जो होंगे जो सांसद होंगे उनको 2 बटा 3 पर 2 बटा 3 परसंट 2 बटा 3 पर मतलब 6-6 परसंट अनुमोदक देना पड़ेगा तब जाके यह राष्ट पती सकती आगे बढ़ेगी 2 बटा 3 की बात कर यह आप से एक्जाम में पूछा जाएगा कि 2 बटा 3 क्या है बेटा तो 2 बटा जो होगी 3 जो 2 बटा 3 आपका परसंट होगी 6-6 परसंट राजी सहमती होनी चाहिए यह बात ध्यान रखेंगे यह हो गई आपकी राष्ट्री एमरिजनसी सकतियां बेटा राष्ट्री एमरिजनसी सकतियों में जब भी लगती है खतरनाक तरीके से लगती है देश में विवाज छिड़ा हुआ है यहाँ पर किसी को एतराज भी नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से यहाँ पर किसी को एतराज भी नहीं होना चाहिए कि हमारा मौलिक अधिकार है चारो तरब घूमने की तो बेटा 365 दिन आपकी रक्षा कर रहा है देश तो आप एक दिन के लिए दो दिन के लिए, दस दिन के लिए, तीस दिन के लिए, आप देस की रक्षा नहीं कर सकते हैं, मेरा मानना यही है, ठीक है, तो यह आपकी भालाई के लिए ही, राश्ट्री सक्तियां लगा जाती हैं, राश्ट्री एमर्जनसी पावर को यूज किया जाता है, और यहाँ पर इतनी बातें आपको ये ध्यान में रखना होगा, ठीक है? इतनी बातें ध्यान में रखना होगा, यहां पर ध्यान रखना, राश्ट्रपती केवल 30 दिन के लिए लगाएगा, और जो सांसाद आएंगे, वो उनके अनमोदक पर ही, उनके अनमोदक पर ये चीज़ें आगे तो ये 60 दिन के लिए अनुमोतक करेंगे, 60 दिन के लिए जो सांसद होंगे, वो 60 दिन के लिए लिखित प्रमार देंगे, कि हाँ अभी देश पर उग्र है, तो इसको आगे बढ़ा दिया जाए, समझ में आ गया, और कितने परसेंट होना चाहिए, 6-6% आपके अनुमोतक होन चाहिए, युद्ध हो गया आपका, युद्ध जब सुरू होगा, ससस्त विद्रो तीनों बातें मैंने आपको चर्चा कर दी है, तो ये आपको ये घटना याद करना होगा, 358 ध्यान रखना बेटा, यहाँ पर कोश्चन कैसे बनेंगे, राष्ट्रपती, राष्ट्रपत को चीन लिया जाता है, ये आपको कोश्चन बनेगा, तो आर्टिकल हो जाएगा 358, और 358 में आर्टिकल 19 को रीड कहा गया है, मूल अधिकार का, जिसको क्या कर दिया जाएगा, चीन लिया जाएगा, और चीनने के बाद क्या कर दिया जाएगा, आप से सारी सक्तियां ले जाएंगी यह हो गई आपका 369 बीस और 21 को accepted कह सकते हैं आर्टिकल 369 में यह कहा गया है कि 20 और 21 आर्टिकल 20 और 21 को छोड़ करके बागी सभी पूरे सम्विधान में जितने भी आर्टिकल हैं जितने भी आपको सतंतरताइं दी गई हैं सब पर क्या कर दिये जाएगा सब को रद कर दिये जाएगा जब तक के लिए आपकी ये राष्ट्री आपास सत्तियां लगी होंगी तब तक के लिए समझ में आया यहाँ पर अगर जिसको भी डाउट है कि सर इसको हटाया कैसे जाएगा अब मैं हटाने की बात कर लूँ तो पेटा ध्यान रखना अगर ये 30 दिन के बात कर रहे हैं राष्ट्र पती साहब कि 30 दिन के लिए लगाया जाएगा हटाने की अगर राष्ट्र में मालीजेगी उग्र है हर तरफ दिवाद छेडा हुआ है कहीं न कहीं आक्रमण हो रहे हैं तो ये आपका क्या कर दिया जाएगा कि कह सकते हैं कि जितने दिन आपका ये आक्रमड होगा कि 10 दिन के लिए 15 दिन के लिए बीच में हटा लिया जा सकता है इसको ठीक है? डाउट किलियर हो गया होगा कि बीच में भी इसको अगर 30 दिन के लिए जरूरी नहीं कि 30 दिन के लिए अगर एक बार राश्ट्री सकती लगी, राश्ट्री एमेर्जंसी सकती लगी, तो वो क्या हो जाएगा, कि वो 30 दिन के लिए चले, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, अगर बीच में वो उग्र जो है, जो उग्र देश पर चल रहे हैं, जो आकरमड युद्ध वगारा, विद्रोह वगरा हो रहे हैं, वो अगर बंद हो गएं, दस दिन में थम गएं, तो वो क्या कर ली जाएगी, सभी सकतीयों को, फिर से आपको दे दी जाएगी, और एमेर्जंसी राश्ट्री आपा सकतीयों को हटा लिया जाएगा, समझ में आया, इतनी बाते समझ में आ गई, तो इतन आप यहां पर पहले आप हेडिंग डालेंगे, सकतीयों कीशची बीडालेंगे, जब किसी विदेश आकरमण हो जाए या ससस्तर विद्रो हो जाए, तो मंत्री मंडल की सिफारिक्स पर राश्ट्रपती राश्ट्री आपार सकतीयों की घोसना कर सकता है, यह आपका हो गया, समझ में आया मैंने यही बाते बताई बेटा ध्यान रखना यह आपको लिखने के लिए मैं देख बदा रहा हूँ जो कि जिसको जिसको नोट्स की जरूरत है नोट्स बना लीजिएगा जो भी नोट्स की सिफारिस कर रहे हैं जो नोट्स की डिमांड है अब देखिए घोसणा के 30 दिन के अंदर सांसत के द्वारा सदनों द्वारा राश्ट्री आपात की अनुमोदक अनुमोदन करना आवस्थक है यदि राज सभा पर दिया तथा घोफणा भंग हो तो नई लोग सभा 30 दिन के भीतर अनुमोदक करेगी यहाँ पर यह बात है कि यदि अगर मान लीजिये कि राज जो है राश्ट्री मान लीजिये कि यहाँ पर मैंने सांसतों की बात करी तो यहाँ पर आपकी लोगसभा और राज्यसभा होती है तो बेटा राज्यसभा जो होगी लोगसभा जो होगी वो हमारे द्वारा जाएगी और जो राज्यसभा होगी वो दूसरे के द्वारा चुनी जाती है जो हमसे उपर जिनको हम चुनते हैं उनके द्वारा वो चुनी जाती है तो जो माली जी कि राज एक ना एक चीज एक ना एक दोनों में एक रहेंगी दोनों में एक रहेंगी या तो राज्य सभा रहे या तो लोग सभा रहे लेकिन राज्यसभा हमेशा सांसद में सांसद भावन में मौझूद रहती है अगर मालीजी कि चुनाओ है और चुनाओ के समय में मालीजी कि लोगसभा का चुनाओ है और राज्यसभा वहाँ पर बैठी है और राश्टरी सक्तियों को प्रियोग करना पड़ गया एमर्जनसी पावर का प्रियोग करना पड़ गया तो यहां पर क्या हो जाएगा कि राजसभा जो होगी जो राजसभा होगी वो 30 दिन के लिए अगर भंग, भंग की मैं बात करूँ लोगसभा यदि अगर भंग है तो राजसभा इसको लगा देगी और लोगसभा जब नई बनेगी जब नई लोगसभा का न्यूक्ति होगी तो नई लोगसभा 30 दिन के अंदर क्या करेगी कि उसका अनुमोदक देगी कि हाँ हम भी इसमें ये ऐसी ऐसी बाते हैं और वो उनसे पूछा जाएगा कि क्या है आपकी राय क्या नहीं है वो भी लिख करके ये चीज़ देंगे मतलब यहाँ भंग की बात की गई है ध्यान रखना दोनों बाते मैंने आपको बता दिया है आप दिखिए तीसरी बात है दोनों सदनों में अनमोदक मिलने के बात आपाथ 6 महीने तक लागू अनमोदक अनंतकाल तक बढ़ाया जा सकता है मैंने ये बात पहले बता दी 6 महीने तक हो सकता है 2 महीने, 3 महीने, जितने महीने जरूरत पड़ी वो आपका राश्ट्रपती जो ये आपका सांसध है ये आपके अनमोदक द्वारा क्या करेंगे बढ़ाते चले जाएँगे और उनकी क्या होनी चाहिए 680% हामिगीरी होनी चाहिए कि 680% राजी होना चाहिए ठीक है लोक सभा और राजसभा राष्ट्रपती बिना राष्ट्रपती क्या कर सकता है राष्ट्रपती क्या आप प्रभाव जो मैं मैंने बता दिया कि प्रभाव क्या क्या पढ़ेंगे इसकी उसमे 350 आएगा, 350 आएगा, 350 आएगा तो 19 इसको ले करके जाएगा अब देखिए, हमें दूसरी बात करूँ, कि जो ये आपकी होगी, इस्टेट एमर्जनसी, राज की प्रसासन, राज की आपात सक्तियां, पिटा राज की आपात सक्तियां मोश्ट इंपोर्टन्ट है, ये आपका इस्टेट की बात करता है, वो हमारा राश्ट की पूरे राश्ट का बात किया, और ये क्या किया, कि इस्टेट की बात करेगा, किसी राज की बात करेगा, जोकि लिखा हुआ यहाँ पर राज की आपात सक्तियां, राज की एमर्जनसी पावर, इस्टेट एमर्जनसी पावर, ठीक है, अब देखिए, र मालीजे सरकार की बात करूं तो कह लीजे कि सरकार जो इस्टेट सरकार है इस्टेट में जो लगी हुई है जो मालीजे की भंग हो भंग की बात करूं तो वो अपने नियंत्रण में नहीं है राज सरकार बन गई मैं कह रहा हूं कि मालीजे लोकसभा का चुनाव हुआ क्या हु उने के बाद क्या हुआ कि वो बहुमत की सरकार बन गई अब बहुमत के अलावा क्या हुआ कि उसमें अगर मालीजे कि जनता सरकार बनने के बाद भी नियंत्रण में नहीं है तो नियंत्रण में नहीं है तो यहां पर क्या कह सकते हैं कि जनताओं द्वारा या राज्य के जो तो ध्य़क है जीत गए तुम चुनाओ लेकिन तुम कंड्रोल नहीं है तीक है सरकार बन गया तुम माण लीजेगे कोई राजे का मुखमंध्री बन गया है लेकिन क्या कर रहे हैं? कि वो राज़ पर, मुखमंत्री के पतपर बैठने के बावजूद भी राज़ पर नियंद्रा नहीं है और कंट्रोल नहीं है तब ये आपका क्या लगाई जाएंगी इस्टेट पावर लगाई जाएंगी state emergency power लगाई जाएगी तब देखिए ध्यान से यहाँ पर मैं अगर बात कर दूँ तो असांती की बात कर रहा है असांती की बात कर रहा है बेटा असांती राज में जब असांती फैल जाएगी राज में जब असांती फैल जाएगी तो ये असांती जो ये राज़ की है, राज़ की सकती है, तब ये आपका क्या करेगी, तब आपका ये प्रियोग होगी, अब देखिए, अभी मैं आगे भी बता रहा हूँ, दूसरी बात है इसमें, कि असांती तो फैल गई, अगर असांती फैल गई, लेकिन यहां पर दूस उसका क्या कर रही है उसका पालन नहीं कर रही है ठीक है राज्य में होता है आपका राज्य पाल ध्यान रखना और जो आपका राश्ट्र में होता है वो आपका हो गया राश्ट्र पती तो जो राज्य का मुख्यों हो गया जो राज्य का वो हो गया अब यहां पर ध्यान करिए कि आप इसको ची लागू करिए या इसको बंद करिए और अगर क्या कर रही है राज सरकार केंद्र सरकार की बात नहीं मान रही है निर्देश का पालन नहीं कर रही है तो आइटिकल क्या ध्यान रखना आइटिकल 365 यही कहता है कि जब जब राज सरकार जब राज केंद सरकार के निर्देशों का पालन ना करे तो तब आपकी लगेगी क्या लगेगी State Emergency Power तब क्या लगेगी भहिया State Emergency Power तो Article 365 ये कह रहा है कि जब भी थोड़ा इंग डाल लो बेटा दिखे तो Article 355 ये कह रहा है कि जब भी ये Power आपकी लगेगी असांती के बदूलत लगेगी और दूसरी लगेगी Article 365 में ये होगा कि जब केंद सरकार का निर्देश को इदी और राज सरकार उसका पालन नहीं कर रही है तब आपकी क्या लगेगी State Emergency बास समझना ध्यान से Article के जरीए मैं आपको बता रहा हूँ और ऐसे भी मैं आपको बता रहा हूँ ठीक है दोनों बाते आपको मैंने बता दिया तो यहां पर क्या कह दिया गया तो 365 जो कहता है 365 तीसरी बात यहां पर है 365 और 365 और 365 का क्या करेगा 356 आएगा इन दोनों के लिए क्या करेगा 356 आ करके क्या कर देगा ध्यान से समझना 356 आ करके इसको क्या घोसित कर देगा कि emergency power मतलब की राज की आपास सक्तियों का प्रियोग कर दिया जाएगा किसके तहट आर्टिकल 356 के तहट इसमें क्या कर दिया जाएगा राज की आपास सक्तियों का उप्योग कर दिया जाएगा आपा सकती लगा दी जाएगी आर्टिकलों के जरीए है ये ठीक है मेरी बात यहां तक समझ में आई आई आप सबको अब देखिए यहां पर डाउट होगा आपको कि सर जब राश्ट में राश्ट्रपती है तो राज में आपका राजपाल होता है राजपाल क्या करेगा बेटा यहां पर राजपाल क्या करेगा राजपाल जब ये मुखमंत्री जी नहीं मानेंगे ना जब मुखमंत्री जी नहीं सुनेंगे न, जब मुखमंत्री जी केंद्र सरकार की नहीं सुनेंगे न, तो क्या करेंगे राजपाल, राजपाल उठा करके लिखित परिमार क्या किसको देंगे, राश्ट्रपती को देंगे, और राश्ट्रपती क्या करेंगे, इमर्जंसी घो करके ताड से लगा देंगे क्या लगा देंगे इमर्जंसी पावर लगा देंगे उस इमर्जंसी पावर का क्या नाम रहेगा राज की आपात सत्ती सारी बातें यहां पर होंगी देखी ध्यान से दो बातें फिर से होंगी कि किस मकसद से लगाई गई दो मकसद पूछ जाएं कि अगर माली जी कोई निर्देश दिया है किंदर सरकार कि ये काम नहीं होना चाहिए अब तुम कर रहे हो वो काम तब आपकी क्या कर दी जाएगी इस्टेट पावर लगा दी जाएगी अब सरकार बनने के बाद तुम असांती फैली हुई है राज में तब आपकी क्या कर दी जाएगी जिस राज में बात होगी जिस राज में जो राज नहीं सुन रहा है वो राज में ये चीज का प्रियोग किया जाएगा यह हो गई आपकी यहाँ पर राश्ट्रपती क्या करेगा राजपाल क्या करेगा लिख लेना राजपाल क्या करेगा राजपाल लिखित प्रमार देगा किसको देगा राश्ट्रपती को और राश्ट्रपती क्या करेंगे राजपाल ये बताएगा कि ये ये चीज घटनाय हो रही है हमारे राज्ज में ये ये चीज़े नहीं सुन रहे है मुखमंत्री साहब ठीक है ये ये चीज़े नहीं सुन रहे है जो आपने ये चीज़ दिया है वो चीज़ नहीं सुन रहे है तब आपकी ये चीच का प्रियोग किया जाएगा समझ में आ गया इतनी बाते समझ में आ गये इतनी भी बाते हैं आप यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी आपकी जब बात आएगी अनुमूदग की तो यहाँ पर ध्यान रखना अगर मैं बात करूँ कि राष्ट्रपती का कभी कभी पेपर पूश लिया जाता है कि राष्ट्रपती राष्ट्री राष्ट्री एमर्जनसी सक्ति को निश्नल एमर्जनसी पावर को कहा से लिया गया है तो जर्मनी से लिया गया है और इस्टेट का कहा से लिया गया है जर्मनी से लिया गया है कहा से लिया गया है USA से लिया गया है वित्ती को financial emergency को तीनों बातें एक नंबर का question यहाँ पर आपका clear हो गया अब यहाँ पर फिर आ जाते हैं हम राजकी में राजकी में क्या होगा कि राजकी में भी साथ दिन के लिए लगाई जाएगी कितने दिन के लिए लगाई जाएगी साथ दिनों के लिए लगाई जाती है और साथ दिन के अंदर साथ दिन के अंदर ही किसको जो हमारे सांसद होंगे जो विधायक होंगे जो सांसत, विधायक, राजसभा और लोकसभा दोनों मिल करके क्या करेंगे कि 60 दिन के अंदर ही क्या करेंगे 60 दिन में ही इनको क्या देना पड़ेगा अनुमोदक और प्रस्तावक देना पड़ेगा अनुमोदन अपना देना पड़ेगा बच्चा कितने परसंट लगेगा 6-6% राजी होना चाहिए लोग सभा राज्य सभा सांसद आपके कितने परसंट 6-6% यहां पर राजी होने चाहिए प्रभाव के गर मैं इसकी बात करूँ कि राज की सक्ति का प्रभाव क्या होगा तो राज की सक्ति में आपकी जो मंत्री है मंत्री की सारी सक्तियां छीन ली जाएंगी पहली बात क्या हो जाएगी मंत्री की जो होगी सारी सक्ति को एकदम से भयंकर तरीके से छीन ली जाएगी ये आपकी हो जाएगी जब मंत्री की और पूरी सक्तियां किसके हाथ में चली जाएगी राज जपाल के हाथ में चली जाएंगी जिस प्रकार से सभी सक्तियां हमारी यहां नेशनल पावर में सारी सक्तियां उठ करके पहुँच गई राश्ट्रपती के हाथ में उसी प्रकार से यहां राज की जो पूरी सक्तियां होंगी यह आपकी पहुंच जाएंगी राज़पाल के हाथ में ठीक है यह हो गई आपकी राश्ट्री, स्टेट, एमर्जनसी पावर और इसी प्रकार से यह उपियोग होती है इस प्रकार से यह लगाई जाती है और यह आपके मंत्री जो होंगे लिखित प्रमार देंगे कि हाँ हमको इस राज़ में राज़ की सक्ति का प्रियोग करना चाहिए राज़ की एमर्जनसी आपाश सक्ति को लगाना चाहिए क्योंकि इस मुख मंत्री के बस में नहीं है ठीक है तो यह आपकी जिस छेत्र में लगा जाएगा तो यह आपकी मंदल के सिफारिस से भी होगा मंदल के लिखित प्रमाण पर दिये जाएगा ऐसे नहीं कि राष्टपती लगा देंगे जिसका मन होगा उस वही लगा देगा ऐसा बिल्कुल नहीं होगा ठीक है और यहाँ पर राजपाल की भी बात की गई है वो मैंने बता दिया कि राजपाल देगा किसको देगा राष्टपती को देगा तब जाके राष्टपती इस पर मनगरहन करेंगे और मनगरहन करने के बाद मंत्री मंदल के सिफारिस पर क्या लगाई जाएगी राज की सक्ति का प्रियोग किया जाएगा किसी राज पर फाइनेंसियल एमर्जनसी पावर वित्तिय आपाज सक्ति वित्तिय आपाज सक्ति की बात करूँ वित्तिय आपाज सक्ति एक सिंपल सी भासा में बात करें तो हमारे देश पर मान लीजे कोई किसी प्रकार की बाते हो गई कह सकते हैं कि वित्त जो है मान लीजे की वित्त की बात करू तो मान लीजे कह सकते हैं कि सरकार के पास बजट नहीं रहा तब ये आपकी वित्ती सक्तियां लगाई जाती है वित्ति सक्ति तब आपका यह प्रयोग की जाता है इस प्रयोग में प्रभाव यह पढ़ता है प्रभाव यह आपको कहता है कि यहाँ पर जो राश्ट पती का पिंसन छोड़ करके और क्या कर दिये जाएगा जितने भी आपके سरकारी कर्मचारी है उनके जो भी pension है या उनके जो जो उनकी pension जाती है उस पर क्या कर दिये जाएगा रोक लगा दी जाएगी और उसमें से क्या कर सकते हैं कटावती भी कर ली जाएगी 1991 में वित्ती सक्ती का प्रयोग नहीं हुआ था अभी आज तक आज तक की डेट में वित्ती सक्ती वित्ती आपात सक्ती का प्रयोग आज तक की डेट में कभी नहीं हुआ है यह common सी बाते हैं इसको ध्यान रखना अब गर मैं इसके आगे की बात करूँ तो आगे की बात करूँ मेटा तो आर्टिकल 360 में ये कहता है कि कौन लागू करता है राष्ट्रपती इसको लागू करेगा अनुमोदक भी इसमें सांसद और सांसद देंगे अनुमोदक की बात भी लिख लेना ये बात 360 का प्रियोग करके क्या करता है राष्ट्रपती इसका प्रियोग करता है क्या करेगा आर्टिकल 360 का प्रियोग करके राश्ट्रपती वित्ति आपात सकती का प्रियोग करेगा और वित्ति आपात लगाई जाएगी फाइनेंसियल एमेरजनसी पावर लगाई जाएगी आर्टिकल 360 के तहित आर्टिकल 356 का प्रियोग करके राश्ट्रपती लगाएंगे राज की सक्ति का प्रियोग करेंगे राज की सक्ति आपा सक्ति लगाएंगे किस आर्टिकल के तहित 356 के तहित आर्टिकल 352 के तहित र आपाद सकती लगाई जाएगी तीनो बाते आप ध्यान रखना 52, 56, 60 तीनो एक्जाम में पूछे जा सकते हैं और तीनो एक्जाम में अधिक से अधिक पूछे भी गए हैं ठीक है अब यहाँ पर देखे यहाँ पर जादा कुछ नहीं है आज़ तक कभी लगी है नहीं है अग लगाई जाएगी वेटा यहां पर ध्यान रखना जब भी लगाई जाएगी इसमें भी वही बात है इसमें भी वही बात कि अगर मैं बात करूँ तो जब यह लगाई जाएगी तो 360 के तहट लगाई जाएगी financial emergency power 360 के तहट राष्टपती लगाएंगे और राष्टपती जो लगाएंगे वो होगी आपकी 60 दिन के लिए और इसको कभी हटा या नहीं हटा भी सकते हैं एक बात यहां पर important है हटा भी सकते हैं और नहीं भी हटा सकते हैं देश की स्थिती के उपर depend है कि देश की स्थिती ख सारी पेमेंटों में से कुछ ना कुछ कटावती कभी कभी देखते होंगे कि जो सरकारी होंगे आपके घारों में टीचर उचर होंगे कोई तो उसमें देखते होंगे कि कभी कभी पेमेंटों को काट लिया जाता है तो बेटा हमेशा तो यह नहीं होता है लेकिन आज तक प्रियोग नहीं किया गया था ठीक है ये बाते ध्यान रखना तो यहां पर भी आपको साथ अनमोदक और साथ प्रस्तावक होना चाहिए और साथ प्रस्तावक और साथ अनमोदक कितने दिन तक साथ दिन तक हो सकता है लेकिन इसकी कोई डेट नहीं है कब इसको हटाया जा सकत है लगी रह सकती है क्या हो सकती है लगाई रहे सकती है कि लगी रहे अब ठीक है एक बार लगा दिये तो छोड़ दिये तो लगी रहे कोई दिक्कत नहीं है कब तक लगी रहे कोई बात नहीं है ठीक है तो यह है आपकी financial emergency power और यह financial emergency power का प्रभाव यही पड़ता है कि जितने भी कर्मचारी हैं सरकारी कर्मचारी हैं उनकी पेमेंटों में से जो बजट होंगे राष्टपती का कम होने का चांस हुआ या कम हो गया बजट राष्टपती का कोई नया निर्माड करने के लिए कुछ घटनाय हो गई तुराष्टपती इर्माली जे की सरकार के पास पेमेंट नहीं है तब यह आपका यह वित्ती सक्ति का प्रयोग किया जाता है और यह आपके देश के अंदर लगा रहता है और किस आर्टिकल में भी आर्टिकल दिये गए बेटत बहुत समिधान निर्माताओं ने बहुत बहुत बहतरीन धंग से बताया है यहाँ पर कि 360 जो होगा न 360 का प्रयोग करके Financial Emergency Power बहुत दूर दृष्टी की सोच से लिया गया है और आपका यह लिया कहां से गया है USA से लिया गया है यहाँ पर अगर किसी को डाउट हो कि टैक्स भी बढ़ाया जा सकता है टैक्स में भी परिवर्तन किया जा सकता है माली यह कोई टैक्स अभी 5% लग रहा है तो वो 10% कर दिया जाए जब वित्ती सक्ति का प्रयोग प्रभाव है यह सब यहाँ पर प्रभाव ध्यान देना है आपको एक ही चीज पूछा जाएगा कि किस आर्टिकल के तहट फाइनेंसियल एमरिजनसी पावर का यूज होगा वो है आपका आर्टिकल 360 इसको ध्यान रखना बाकी तो सारी बाते कॉमन हैं वही बाते हैं कि 60 प्रस्तावक और 7 अनमोदक मतलब कि 66 परसेंट प्रस्तावक होना चाहिए अनमोदक होना चाहिए जब भी इसकी जरूरत पड़ी तो फीक है तो यह है आपकी वित्तिय फाइनेंसियल एमरिजनसी पावर पूरी फाइनेंसियल एमरिजनसी पावर के हमने यहाँ पर चर्चा करली मतलब की एमरिजनसी राष्ट पती की एमरिजनसी सक्तियों की चर्चा करली और यही आपकी तीन एमरिजनसी सक्तियां दी गई है राष्ट पती के अंडर में कभी देश पर ऐसी कोई घटना होने वाली है और करनल साहब लेकर के गाड़ी हूं हूं चलते आ रहे हैं जब ये लग गया ना वेटा जब ये लगा दी गई तो जो जाम में फंसे हो गए हैं तो जाम में फंसने का मतलब ये नहीं होगा की बस वही बाद ठीक है तो वही तो उठा करके ना करनवाएगी ना जो जाम में सब हटा देगी तो यहाँ पर बहुत भैंकर होती है ये राष्टपती सक्ती जो ये आपकी राष्ट्रे सक्ती होती है और ये सब आपको राष्टपती के अंडर में दी जाती है सब ही आपको पूरी बातें यहाँ पर मैंने चर्चा कर ली है अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट क्लास में जबर जस्त तरीके से ठीक है तब तक के लिए बने रहना जो बच्चे पिछली क्लास नहीं देखें हैं बुझा करके पिछली क्लास देख लें वहाँ पर भी मैंने जो राष्टपती की कौमन सक्तियां होती है जो राष्टपती की जो सक्तियां होती है एमर्जन्सी सक्तियों के से हटा करके जो सक्तिया मात्र होती है उनके भी बारे मैंने चर्चा की है और आर्टिकल फर्ष्ट से ले करके 61 तक हमने चर्चा कर लिया है आज के डेट में और आपकी आज से जो है ये आपका जैसे ही ये खतम मैं यहाँ पे लेक्चर खतम करके हटा वैसे ही आपका ये आपकी राश्ट और अडर पती के बारे में और उप राश्ट पती के अंडर में क्या होता है कैसे चुनाओ होता है क्या नहीं होता है सारी घटनाएं एक हम उसमें से